लखनव से जारी हो गया देश, योगी आदित्तिनात के एक फैसले से हिल गए यूपी के 50 लाग परिवार रद्ध हो गई यूपी पुलिस भरती परिक्षा खुद योगी ने लिया एक्शन 6 महिने के अंदर करना होगा भी एक काम पेपर लीक मामले का मिल गया असली सबूत बाबा ने चला दिया बुल्डोजर कर दिया बहुत बड़ा एलान जिस बात का डर था वही हो गया, खुद बाबा ने एक्शन लिया और लखनव से टाइप होकर आदेश भेज दिया गया है योगी के एक फैसले से यूपी के 50 लाग परिवार हिल गएं किसी को उमीद नहीं थी कि योगी इतना बड़ा फैसला लेने वाले हैं लिकिन कैसे योगी ने पुलिस भर्ती परिक्षा रद्ध करने का फैसला किया वजे जान कर हैरान रह जाएंगे पुलिस भर्ती में पेपर लीक के दावों के बाद लाखो अभ्यारती परिक्षा रद्ध करने और दोबार एक जाम की मांग कर रहे थे राज सरकार ने परिक्षा रद्ध करने के साथ ही 6 महीने के भीतर फिर से परिक्षा आयोजित करने का देश दिया है सियम योगी ने खा कि युगाओं की मेहनत और परिक्षा का खिलवार बनाने वाले लोगों के खलाफ कभी न भूलने वाला एक्षन लिया जाएगा यूपी पुलिस कॉंस्टेबल भर्ती पेपर लीक मामले में अब भ्यारती पहले दिन से सडकों पर परिक्षा रद्ध करने और दोबारा परिक्षा कराने की मांग कर रहे थे अब भ्यारतियों के पेपर लीक के दावों और ग्रोध प्रदर्शन को देखते हुए उत्तरपदेश पुलिस भर्ती और प्रोनती बोर्ड ने अब भ्यारतियों से पेपर लीक की शिकायतों पर सबूत के साथ आपत्या मांगी थी भर्ती बोर्ड ने शुक्रवार की शाम 6 बजे तक अब भ्यार्टियों की शिकायतों को लेकर सबूतों को साबित करने वाली आपत्या प्रत्या वेदन मांगे थे जिसके बाद बोर्ड को लगबग देड़ हजार शिकायते भर्ती बोर्ड को आउनलाइन प्राप्त हुई थी पुलिस भर्ती परिक्षा को रद करने की जानकारी खुद मुक्य मंत्री योगी आदितनात ने दी है एक्स पर ट्वीट करते वे सियम योगी ने लिखा है योपे पुलिस के पदों पर चैन के लिए आयोजित परिक्षा 2023 को निरस्त कर दिया गया है इसके साथ ये अगले चैं मां के भीतर ही पुने परिक्षा कराने के आदेश दिये गए है परिक्षाओं की सुचता से कोई समझोता नहीं किया जाएगा युवाओं की मेनत के साथ खिलवार करने वाले किसी भी दश्रा में बख्षे नहीं जाएगे ऐसे आराजक तत्तों के खलाफ कटोर कारवाई की जाएगी योगी सरकार ने यूपे पुलिस सिपाही भर्ती पेपर लीक मामले की जाँच का जिम्मा इस्पेशल टास्क फोर्स यानि की एस्टिया को सौपा है इसके साथ इस शासन ने भर्ती बोर्ड को ये निर्देश दिया है कि जिस भी इस तरपला परवाही बर्ती गई है उसके खिलाफ हिफाया दर्जकर के कारवाई की जाए पेपर रद करने के साथ ही यूपे पुलिस सिपाही भर्ती परिक्षा का पेपर छे महीने के अंदर दोबारा से कराने का आदेश दिया गया है इसके साथ ही परिक्षा के लिए आने जाने का कोई भी पैसा नहीं लिया जाएगा आदेश में कहा गया है कि उत्तर प्रदेश परिवाहन निगम की सेवा से अब भ्यार्थियों को निशुल कुसुमिधा उपलब्द कराई जाएगी सिपाही परपर कुल साथ हजार दोसो चवालिस पनों को भरने के लिए सत्रे और अठारे फरवरी को प्रदेश भर में परिक्षा आयुजित के गई थी इस परिक्षा में 48 लाग से ज्यदा उमीदवार शामिल हुए थे अब भ्यारतियों का कहिना की दो दिन की चार पाली में हुई इस भर्ती परिक्षा में सत्रे और अठारे फरवरी की दूसरी शिप का पेपर लिख हुआ है अठारे फरवरी की शाम तीन से पांच की पाली में हुए प्रश्न पत्र तमाम अभ्यादियों के पास और कोचिंग टीचर्स के पास पहली पहुँच गए थे शाम होते होते से हम योगी के पास भी रिपोर्ट पहुँच गई थी जाज शुरू हुई और योगी आदितनात ने अब पूरी परिक्षा को ही रद कर दिया है अब ये परिक्षा 6 महिने के भीतर फिर से कराई जाएगी लेकिन सवाल ये है कि आकिर इतनी बड़ी धांदली कैसे रुकेगी इससे पहले आरो का पेपर भी लीख हुआ था और उसके लिए भी परिक्षा रद कराने की मांग की जा रही है नकल माफिया इतना जदा एक्ट्री हो गए है कि योगी सरकार भी नहीं रोक पा रही है पुलिस में भरती होने वाले बच्चे सबसे जदा गाउं से और गरीब परिवारों से होते हैं लेकिन कुछ मुठी भर लोग पेपर को ही लीक करा देते हैं और जो काबिल नहीं होते वो चैनित हो जाते हैं वैसे इस बार खुद योगी आदित्पिनात ने कहा है कि आरोपियों को छोड़ा नहीं जाएगा चुन चुन कर बुर्डोजर चलेगा लेकिन नकल माफियों के खिलाफ कैसी कारवाई होनी चाहिए अपनी रायाप कमेंट बॉक्स पलिकर ज़रूर बताएं इसके साथ ही ये भी बताएं कि क्या सिपाही बर्ती परिक्षा को रद करके सही क्या गया है बुरी बाट